स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने YouTube channel medicine review में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Femite Solution के बारे में, जो कि बच्चों की बुरी आदत जैसे कि अंगूठा चूसना या नाखून चबाना को छुड़ाने के लिए काफ़ी अच्छा और जाना माना लोशन है। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में सीखेंगे कि इसके क्या क्या यूजेज हैं और इसे किस तरीके से लगाना होता है और इसके क्या कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। तो इन्हीं सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आप इस Femite Solution के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले बात अगर जो है Femite no bite लोशन की करें तो इसे जो है डाबर नाम की कंपनी बनाती है और इसमें सिंगल कॉन्टेस्ट डेंटानियम बेंजोइट दिया होता है और ये आपको नौ एम एल की शीशी एक सौ सतासी रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके यूजेज के बारे में। तो दोस्तों इसका उपयोग जो है बच्चों की बुरी आदत जैसे कि अंगूठा चूसना, नाखून चबाना को छुड़ाने के लिए किया जाता है। यानी जो छोटे बच्चे होते हैं वो दिन भर अंगूठे को मुंह में दिए रहते हैं, चूसते रहते हैं या फिर पूरे दिन अपने नाखूनों को चबाते रहते हैं, जिससे कि उनको कई दिक्कतें हो जाती हैं, जैसे कि उनका वजन ना बढ़ना, पेट का ख़राब होना, बार बार दस्त होना, पेट का फूला रहना, पेट में गैस बनना, उल्टी होना जैसी समस्याएं हो जाती हैं। और जो बच्चे नाखून चबाते रहते हैं वो बार बार बीमार हो जाते हैं, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, क्योंकि जब उनके शरीर में इन्फेक्शन रहेगा तो उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम ही रहेगी। तो इन बच्चों के लिए अगर आप इस Femite लोशन का इस्तेमाल करते हैं तो वो आसानी से अंगूठा चूसना या नाखून चबाना छोड़ देते हैं। साथ ही अगर कोई बच्चा है जो तीन साल या तीन साल से बड़ा हो गया है फिर भी अपने माँ का दूध पीता रहता है तो उसकी ये आदत छुड़ाने के लिए भी Femite Solution बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि इस लोशन को जो है कैसे इस्तेमाल करना होता है। तो अगर कोई बच्चा है जो नाखून चबाता है या अंगूठा चूसता है तो उसके अंगूठे पर लगा देना है, या नाखून चबाता है तो उसके नाखून पर लगा देना है। इसमें जो है नेल पॉलिश की तरह एक ब्रश आता है, उसकी सहायता से आपको जो है पूरे नाखून पर या पूरे अंगूठे पर लगा देना है। और जब आप इसको लगाते हो तो आपको जो है इसको दस मिनट तक सुखाना है। अगर ये सूखेगा नहीं तो ये दवा बह जाएगी और कोई असर नहीं करेगी।
तो 10 मिनट तक आपको इसको सुखाना है और जब यह पूरी तरीके से सूख जाता है तो उसकी एक परत सी बजा बन जाती है। तो जब बच्चा अंगूठा चूसने या नाखून चबाने के लिए मुंह में ले जाता है तो उसको बहुत कड़वा सा एहसास लगता है, जिससे कि वो तुरंत अंगूठे को बाहर निकाल लेता है और दोबारा मुंह में नहीं डालता है। साथ ही अगर कोई बच्चा है जो अपनी माँ का दूध पीता है तो माँ को अपने स्तन की जो निप्पल होती है उस पर ये सॉल्यूशन को लगा लेना है और 10 मिनट तक इसको सुखा लेना है। तो जब भी बच्चा दूध पिएगा तो उसको बहुत कड़वा सा लगेगा। तो ऐसा अगर आप 4-5 दिन तक करेंगी तो बच्चा बहुत ही जल्दी अपनी बुरी आदत को छोड़ देगा। इस तरीके से इस्तेमाल करने से बच्चे की बुरी आदत बहुत ही जल्दी छूट जाती है। तो दोस्तों अब वीडियो के लास्ट में बात करते हैं कि क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर कोई बच्चा जो उसकी उंगली पर या उसकी नाखून पर हम इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर आपको कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जब इसके साइड इफेक्ट हमें तब देखने को मिलते हैं जब कोई बच्चे को अगर उसने अपने मुंह में रख लिया है तो उसको जो है उल्टी सी होने लगती है, क्योंकि उस ये बहुत ज़्यादा कड़वा होता है तो उसको उल्टी सी समस्या दिखाई दे सकती है। तो उसके लिए आप घबराए नहीं, बच्चे को जो है पानी के साथ उसको जो है कुल्ला करा दें, जिससे कि उसका मुंह सही हो जाएगा और कोई भी उसे दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों ये था हमारा Femite Solution का रिव्यू। अगर आप इससे जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो thanks friends and Vande Mataram.